नमस्कार दोस्तों, russia ukraine के वॉर के होने के बाद से ही वेस्टर्न देशों के द्वारा अलग अलग हथकंडे अपनाए जा रहे हैं, जहां पर एक तरफ ukraine को हथियार सप्लाई करके फाइनेंशियल एड देके काउंटर ऑफेंस के अंदर मदद की जा रही है। हालांकि यूनाइटेड स्टेट्स के ही स्टेटमेंट ये बताते हैं कि ukraine का काउंटर ऑफेंस बहुत स्लो चल रहा है। इनके द्वारा सऊदी अरेबिया के अंदर पीस टॉक को भी प्रमोट किया गया, हालांकि उस पीस टॉक में russia ही अपने आप को आउट कर लिया, जिसके कारण से ये पीस टॉक भी फेल हो गई। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल और जनरल असेंबली के अंदर रेजोल्यूशन भी पास कराए गए, पर सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर russia ने वीटो पावर का प्रयोग किया, पर जनरल असेंबली के अंदर रेजोल्यूशन पास तो हुआ पर वो नॉन बाइंडिंग रहा। इतना ही नहीं, russia के ऊपर वेस्टर्न देशों द्वारा कई सारे सैंक्शन लगाए गए। रिसेंटली कई सारी मीडिया रिपोर्ट ये कहती है कि अभी भी russia की इकोनॉमी रेजिलिएंट है इन सारे सैंक्शन को लेके, यानी कि अभी भी russia की इकोनॉमी पे असर पड़ रहा है पर बहुत ज्यादा नहीं। जिसके बाद रिसेंटली NATO के एक ऑफिशियल नॉर्वे के अंदर जब टीवी डिबेट का भाग थे तो उस समय पर NATO के चीफ ऑफ स्टाफ एक स्टेटमेंट देते हैं। ये कहते हैं कि अब ukraine के पास में एक ऑप्शन और बचा है। ukraine मोस्ट प्रोबेबली ये कर सकता है कि पहले अपनी टेरिटरी russia को दे दे, वॉर खत्म हो जाए, उसके बाद में NATO का भाग हो जाए। ये स्टेटमेंट अपने आप में काफी कंट्रोवर्शियल है। एक NATO के चीफ ऑफ स्टाफ के द्वारा ये स्टेटमेंट देना काफी ज्यादा घातक NATO देशों को साबित हो सकता है। जिसके बाद ukraine के जितने भी ऑफिशियल्स हैं वो इसके खिलाफ खड़े हुए, और क्योंकि सीधी सी बात है, ukraine का यहाँ पे स्टैंड क्या है, ukraine का इस वॉर के अंदर स्टैंड ये है कि russia के द्वारा अगर एक सिंगल टेरिटरी भी ukraine की होल्ड की गई है तो russia उसे वापस करे। दूसरा कि NATO के अंदर फुल membership ukraine को मिले, जिसके लिए ukraine ये पूरा युद्ध लड़ रहा है, तो ऑब्वियसली इन स्टेटमेंट को ukraine सपोर्ट नहीं करेगा। तो ukraine के ऑफिशियल द्वारा इमीडिएटली रिप्लाई किया गया कि it is ridiculous, that means deliberately choosing the defeat of democracy, encouraging a global criminal, preserving the Russian regime, destroying international law and passing the war on to the other generation. Even एक और ऑफिशियल, एक और स्पोक्स पर्सन जो फॉरेन मिनिस्टर के ukraine के हैं, वो कहते हैं कि इट इज कंप्लीटली अनएक्सेप्टेबल। हालांकि जब NATO के चीफ ऑफ स्टाफ के द्वारा यह स्टेटमेंट दिया गया तो इसका फायदा दूसरी तरफ russia ने भी उठाने का प्रयास किया। russia ने कहा टू एंटर द ब्लॉक, मतलब NATO को के अंदर एंटर करने के लिए कीव की अथॉरिटी को शायद कीव ही देना पड़ जाएगा। तो यहां पर russia ने भी मजाक उड़ाने का प्रयास NATO के देशों का किया, आ, ukraine का किया। वहीं NATO देशों को जब NATO के चीफ ऑफ स्टाफ का ये स्टेटमेंट के बारे में पता चला, इमीडिएटली NATO के अंदर भी शायद अफरा तफरी मच गई कि अरे ये क्या बोला है, जिसके बाद में सारे लोग इकट्ठा हुए होंगे, चीफ ऑफ स्टाफ को डांटा होगा। उसके बाद में चीफ ऑफ स्टाफ वापस बाहर आए और उन्होंने कहा कि मैंने वो चीज जो कह दी थी वो गलत थी, वो गलती से कह दी थी और ये एक बड़े डिबेट का भाग था, उसमें से एक छोटे से पार्ट को यहाँ पर यूज किया गया है। पर दोस्तों यहाँ पर सच में सोचने वाली बात यह है कि ukraine को जो लगातार फाइनेंशियल एड यूरोपियन यूनियन और यूएस द्वारा दिए जा रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ यूएस और यूरोपियन यूनियन की इकोनॉमी बहुत रेजिलिएंट नहीं है क्योंकि इन्फ्लेशन लगातार बढ़ रहा है। इवन यूएस के लोग खुद भी नहीं चाहते कि अब ukraine को बहुत ज्यादा फाइनेंशियल एड प्रोवाइड की जाए। ऐसी कंडीशन में ukraine का भविष्य के अंदर क्या होने वाला है, इन चीजों के ऊपर विचार करना बहुत ज्यादा जरूरी है। उसे कई सारे फैक्ट के जरिए मैं Shubhendra Singh Chouhan आप लोगों के साथ में डिस्कस करूंगा, बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ मैं SRC10 Telegram ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको वहां पे मिल जाती है। इसके अलावा अगर आप लोगों को यूपीएससी सीएससी की तैयारी करना है और आप चाहते हो कि भविष्य के अंदर आपका नाम भी इस बोर्ड पे आए, आप चाहते हो कि इंडिया के टॉप एजुकेटर मैं, Mahipal sir, Nidhi ma'am, Kinjal sir, Anirudh sir आप लोगों को आपकी यूपीएससी की तैयारी के अंदर मदद करें, तो दोस्तों आप लोग उड़ान बैच के अंदर हमारे साथ में जुड़ सकते हो, जहां पर हम लोग आपको 900 से ज्यादा लाइव क्लासेस के अंदर कंप्लीट सिलेबस पढ़ाने वाले हैं, जहां पर प्रीलिम्स और मेंस, इंटरव्यू सब चीजों की तैयारी आप लोगों की कराई जाएगी, एक्सेप्ट योर ऑप्शन। मतलब हम लोग C set, G S one, G S two, G S three, G S four यहाँ पर कवर करने वाले हैं। मेंस और प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज आपको दी जाएगी, टॉपर्स द्वारा क्लासेस ली जाएंगी, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी आपको क्लासेस के अंदर ही कराई जाएगी। ये सब कुछ आपको मिलेगा केवल 9999 के अंदर अगर आप लोग SRC10 कोड का यूज करते हो तो। ये कोड कहाँ यूज करना है, अगर आप Unacademy टीम से बात करो, कॉल पे आपको कहना पड़ेगा SRC10 कोड मेरे को लगाना है। अगर आप Subscription खुद से ले रहे हो तो नीचे जब रेफरल कोड आता है वहां पर आपको SRC10 डालना पड़ेगा। SRC10 कोड का यूज करने के बाद में आपको हाईएस्ट डिस्काउंट और मेरे द्वारा वन ऑन वन membership मिलेगी। इसके अलावा अगर आप हिंदी मीडियम के हो तो वहां पर आप बोथ बैच के अंदर जुड़ सकते हो, उसके भी प्राइस 9999 है। आपको ऑप्शनल कवर करना है तो अलग से आपको कोर्स लेना पड़ेगा, जहां पर आपको एंथ्रोपोलॉजी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पीएसआईआर का ऑप्शन हम लोग अवेलेबल कराएंगे। आपको चाहिए कि जीएस और ऑप्शनल दोनों एक साथ कॉम्बो पैक के अंदर लें तो आप वो भी ले सकते हो, ये 17,000 का पड़ेगा। इसके अलावा आप चाहते हो कि यार पास्ट के जितने भी कोर्सेज हैं, ऑप्शनल के सारे कोर्सेज, मतलब ये चारों ऑप्शनल के कोर्सेज क्योंकि अभी एक डिसाइड नहीं है, इन चारों में से कुछ लेना है, या भविष्य में आने वाले सारे कोर्सेज जैसे क्रैश कोर्स हम लोग लेके आएंगे, एनसीईआरटी की बैचेस हम लोग लेके आएंगे, वो सब भी आपको चाहिए अगले 2 साल के लिए, तो आप लोग Pathfinder पास ले सकते हो। इन सारे कोर्सेज के अंदर आप SRC10 कोड का यूज कर सकते हो, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा वन ऑन वन membership मिलेगी। चलिए दोस्तों, आप समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पे हुआ क्या। देखो, यूनाइटेड स्टेट्स और यूरोपियन यूनियन और जितने भी वेस्टर्न देश हैं उन्होंने ukraine को इस युद्ध के अंदर काफी ज्यादा सपोर्ट किया है। कई सारे हथियार इन्होंने सप्लाई किए हैं, जैसे हिमार सप्लाई किया है, एक ये ग्राउंड लॉन्च डायमीटर बॉम्ब इन्होंने दिया है, स्मॉल डायमीटर बॉम्ब।
एम वन हंड्रेड नाइन जो कि सेल्फ प्रोपेल्ड होविजार्ड है, वो इन्होंने ukraine को प्रोवाइड किया है। इन्होंने guided multiple launch rocket system M one forty two, M two seventy और कई सारी चीजें आप देख सकते हो कि ukraine को दी है ताकि ukraine जो है वो ये युद्ध लड़ सके, ताकि ukraine जो है वो काउंटर ऑफेंस जो है वो russia के खिलाफ क्रिएट कर सके। हालाँकि ukraine का काउंटर ऑफेंस काफी ज्यादा स्लो रहा। वहीं russia ने क्या किया, russia ने इन सारे हथियारों को तोड़ा मरोड़ा युद्ध के अंदर ukraine के दौरान में इन सारे इक्विपमेंट के ऊपर अटैक किए और उसके बाद में कई सारे इक्विपमेंट russia के पास आ गए। वो टूटे फूटे वेस्टर्न इक्विपमेंट की इन्होंने वीडियो बनाई, रिलीज कर दी। इवन एक एग्जीबिशन भी इनके द्वारा लेके आया जा रहा है जहाँ पर ये बताएँ किस तरीके से वेस्टर्न देशों का के जो हथियार हैं उनको इन्होंने तोड़ा है। इतना ही नहीं दोस्तों, यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो कि यूनाइटेड स्टेट्स द्वारा बहुत भारी मात्रा में ukraine को फाइनेंशियल एड दी जा रही है। लगभग 76.8 बिलियन डॉलर तक की एड जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स द्वारा ukraine को दी गई है, जो बाकी सारे देशों के मुकाबले काफी ज्यादा। इवन इसराइल को भी इतनी एड नहीं प्रोवाइड की गई है और इस एड के मुकाबले बाकी देशों की एड कुछ भी नहीं है। इतना ही नहीं दोस्तों, इतिहास के अंदर जितने भी युद्ध लड़े गए उन सब के अंदर भी अगर यूएस ने किसी को एड दी है तो सबसे ज्यादा अभी ukraine को दी जा रही है। ये क्लियरली डाटा जो है वो दर्शाता है। इतना ही नहीं दोस्तों, ये तो केवल यूएस का डाटा है, इसके अलावा European Union, United Kingdom, Germany, Japan, Canada, Poland जैसे कई सारे देश जो है वो यहाँ पर ukraine को फाइनेंशियली और हथियार के जरिए सपोर्ट कर रहे हैं। बट इसका रिजल्ट क्या निकल रहा है? इसका रिजल्ट निकल रहा है कि इनके हथियार टूट रहे हैं। इसका रिजल्ट निकल रहा है बहुत ज्यादा चेंजेस हम लोगों को देखने को नहीं मिल रहे हैं, क्योंकि अभी भी ukraine के अंदर 11% जमीन जो है वो russia के द्वारा होल्ड है। पहले जब अटैक हुआ था मार्च के समय पे, जब russia ने बहुत ज्यादा एरिया जो है वो कवर कर लिया था ukraine का, उसके बाद से ukraine केवल 3% जमीन जो है वो वापस ले पाया है russia से। यह दर्शाता है कि काउंटर ऑफेंस जो है वो ukraine का कितना ज्यादा स्लो है। इन दोनों मैप्स के अंदर आप कोई बहुत ज्यादा अंतर नहीं देख पाओगे, जिसके कारण से धीरे-धीरे करके अब वेस्टर्न देशों के अंदर भी आ रहा है कि क्या करें भाई साहब, क्योंकि हम लोग फाइनेंशियल एड वगैरह प्रोवाइड कर रहे हैं, पर ये बैंक ब्लैंक चेक कब तक प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि इन देशों के अंदर भी इकोनॉमिक स्थिति कोई बहुत अच्छी नहीं है। यूनाइटेड किंगडम के अंदर इन्फ्लेशन जो है वो एकदम आसमान छू रहा है और इकोनॉमी जो है वो शटर कर रही है। आईएमएफ द्वारा वर्ल्ड लेवल के रिसेशन के बारे में कहा जा रहा है। आईएमएफ द्वारा यह भी कहा गया है कि पूरे वर्ल्ड के अंदर जो जीडीपी ग्रोथ है वो पिछली बार 3.5% थी, तो इस बार केवल 3% ही रहेगी, जो दर्शाता है कि वर्ल्ड की इकोनॉमी जो है वो धीरे-धीरे करके डाउनफॉल की तरफ जा रही है, जिसके अंदर russia ukraine वॉर का एक बड़ा इफेक्ट देखने को मिलता है। इवन एक तरफ तो ये देश ऑलरेडी इनकी इकोनॉमी जो है वो कमजोर पड़ रही है, दूसरी तरफ ukraine को फाइनेंशियल एड देना इनके लिए काफी ज्यादा मुश्किल होता जा रहा है। वहीं तीसरी तरफ इन देशों के अंदर जो लोग हैं वो खुद भी नहीं चाह रहे हैं कि अब ukraine को बहुत ज्यादा फाइनेंशियल एड दी जाए। रिसेंटली अमेरिका के अंदर एक पोल किया गया था सीएनएन कंपनी के द्वारा। इस पोल के अंदर यह पाया गया कि 55% लोग ये मानते हैं कि कांग्रेस को और फंडिंग नहीं देनी चाहिए ukraine को। 51% लोग ये मानते हैं कि यूएस ने बहुत कुछ कर दिया ukraine के लिए, बस अब बहुत है। 48% लोग ये मानते हैं कि अभी हम लोगों ने ukraine के लिए बहुत कम किया है, हमको ukraine के लिए और भी एड वगैरह प्रोवाइड करनी चाहिए। ये चीजें जो है वो यहां पर देखने को मिल रही है, जो दर्शाता है कि बहुत लंबे समय तक शायद वेस्टर्न देश ukraine को सपोर्ट नहीं कर पाए, पर ukraine को अब वेस्टर्न देशों के सपोर्ट की बहुत ज्यादा आवश्यकता है। इवन वर्ल्ड लेवल पे जियोपॉलिटी बहुत ज्यादा बदलती हुई दिखाई दे रही है, जहां पर russia से बड़ा थ्रेट अब चाइना उभर के आ रहा है यूनाइटेड स्टेट्स के लिए। ऐसी कंडीशन में यूएस का फोकस कहां शिफ्ट होगा, ये देखने वाली बात है। ukraine का भविष्य क्या होगा, ये सोचने वाली बात है, और किस तरीके से इस युद्ध के अंदर विराम पड़ेगा, ये विचार करने वाली बात है। दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे SRC10 कमेंट करना। अगर आप लोगों को Unacademy के ऊपर Subscription लेना हो, इंडिया के इन टॉप एजुकेटर से पढ़ना है, तो आप लोग उड़ान बैच के अंदर और ऑप्शनल की बैचेस के अंदर हमारे साथ में जुड़ सकते हो। मैंने वीडियो के बीच में आपको बताया कि हम लोग क्या-क्या ऑफर कर रहे हैं। अगर आपको उन ऑफरिंग को प्राप्त करना है तो आप इसको स्कैन कर सकते हो, वीडियो को पॉज करके इस क्यूआर कोड को, उसके बाद में आपको हमारी सारी ऑफरिंग मिल जाएगी। नीचे मैंने लिंक पिन करा दी है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। That's all from my side. जय हिंद, जय भारत।